नमो नमः, सबको मेरा नमस्कार। आज हम पशु पक्षियों के नाम पढ़ेंगे। अजगर अजगर को संस्कृत में कहते हैं अजगरः, उल्लू, उल्लूकः अथवा कौशिकः, ऊंट, उष्ट्रः, तोता, शुकः अथवा कीरः, कबूतर, कपोतः या पारावतः, कुत्ता, कुत्ते को संस्कृत में कहते हैं कुकुरः, स्वाहा, कुकुरः, स्वा, सारमेयः। आगे है बकरा, बकरी, बकरे को बोलते हैं अजह, बकरी को कहते हैं अजाह। कुतिया, शर्मा या सुनी। कौआ, काकः, वायसः, ध्वक्षः। कोयल, कोकिलः, परभृतः। कोयल को बोलते हैं कोकिलः, सबने सुना होगा। इसका दूसरा नाम है परभृतः। खरगोश, शशकः। गीध, गृध। हंस, मरालः अथवा हंसः। भैंस को संस्कृत में बोलते हैं महिषी। भैंस तो सबने देखी होगी, महिषी। भालू, भल्लूकः। सारस, सारसः। मधुमक्खी, मधुमक्षिका अथवा मधुमक्षः या मधुमक्षा। आगे गाय, गाय को कहते हैं गौ धेनुः। आगे हमारे पास है चीता। चीते को संस्कृत में बोलते हैं चित्रकः। चूहा अथवा चूहिया। चूहा और चूहिया को क्या कहते हैं? चूहा, चूही। चूहे को बोलते हैं मूसकः। चूहे को बोलते हैं मूसकः और चूहिया को बोलते हैं मूसिका। छिपकली, गृह गोधिका। गृह गो गृह गोधिका। छिपकली तो सबके घर में होती है कई बार, तो छिपकली को क्या कहेंगे? गृह गोधिका। तेंदुआ, त्रक्षुः। पतंगा, सल्भ।
और आगे हमारे पास कुत्ता, कुत्ते को कुकुरः, स्वा, सारमेय, कौलेयकः कहते हैं। बगुला वकः, बगुला जो मादा है, एक है नर बगुला, मादा बगुला को क्या बोलते हैं? वकी। बंदर को कहते हैं वानरः और कपि। बाघ व्याघ्रः, बिल्ली मार्जारी, मैना सारिका, भेड़िया वृकः, मोर और मोरनी को क्या कहते हैं संस्कृत में? मोर को बोलते हैं म्यूरः और मोरनी को कहते हैं म्यूरी म्यूरी। मगर मकरः, बाज को बोलते हैं सैनः, नीलकंठ को बोलते हैं चाशः। इस तरह से आप संस्कृत में पशु पक्षियों के नाम सीखेंगे तथा इनको याद करेंगे। जब हम पाठ पढ़ते हैं संस्कृत में तो इन पशु पक्षियों के नाम पाठ में आते हैं, तो आपको संस्कृत में इनका ज्ञान होना अति आवश्यक है। जैसे कोयल वाला पाठ आ गया तो कोकिलह भी कहते हैं और परभृता भी कहते हैं। बंदर वाला पाठ आ गया कोई तो बानरह भी बोलते हैं, कपि भी। बाघ का व्याघ्रह, बिल्ली, मार्जारी, मैना, शारिका, भेड़िया, वृकः, मोर, म्यूरह, मोरनी, म्यूरी। इस तरह से आप इन्हें याद करेंगे तथा अपनी कॉपी पर लिखेंगे भी, क्योंकि आप जो है फ़ोन पे कितनी बार वीडियो देखेंगे, यदि आप लिख लेंगे कॉपी पे तो आपको फिर ये अच्छी तरह से वहाँ से याद करना है। धन्यवाद।